क्या आपने कभी सोचा है? अगर चांड बी से टूट जाए तो क्या होगा? और आपने कभी ये सोचा है? जब वाई फाई रूटर से वाई पाई का सिङनल निकलता होगा? तो उसका शेप क्या होगा? अगर नहीं पता है तो कोई बात नहीं FACC number 5 क्या होगा अगर चांद 20 से तूट जाए अर्थ पर इसका क्या असर दिखेगा अर्थ पर ऐसी बहुत सारी चीजे हैं जो मून से डिरेक्टली एफेक्ट होती है जो ये हमारे दिन का शेडियूर है वो पूरे दिन का चलते पॉसिबल हो पाता है इसी प्रोसेस में अगर मून को निकाल दें तो बहुत सारी चीजे हैं जो और पर बदल जाएंगी जैसे जो टाइट्स होते हैं वो चांद की वज़े से ही क्रियेट होते हैं और जो समुंदर की लहरे हैं चांद की क्रैविटेशन फूर के ही चलते मूव होती हैं और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो चान्द के बीच से तूटने की वज़े से नहीं हो पाएंगी पैक नमर फोर आपके स्कूल की फीज कितनी है जादा से जादा 20,000-30,000 रुपए पर मन्त होगी शायद इतनी भी नहीं होगी लेकिन इंडिया में कुछ ऐसे स्कूल है जहाँ पैरंट्स एक महिने का लाग रुपए से भी ज्यादा खर्च करते हैं बच्चों की पढ़ाई के लिए और अगर हम वर्ड की बात करें तो ऐसे भी स्कूल है जहाँ पर 10 लाग महिने देके बच्चे पढ़ते हैं और इन स्कूलों में ब्रेक में आपको कॉम्प्रिमेंटरी कॉफी लंच और वैसी बहुत सारी फैसलिटी भी प्रोवाइड कराई जाती है आपने वाइफाई तो कई बार यूज किया ही होगा तो क्या आपको पता है जो वाइफाई राउल्टर होता है जिसे आप वाइफाई का सिगनल निकलता है वो किस तरह दिखता होगा जनली लोग सोचते होंगे कि वो स्ट्रेट वेव की तरह निकलता होगा बट एक्चली म अगर आप किसी ऐसे कैमरे से देखोगे जो सिगनल देख सकता है तो उस कैमरे में सिगनल एक डोनट जैसे शेब में दिखेगा Fact No.2 Egyptian ममीज के बारे में तो आप सभी जानते होगे Egyptian ममीज कितनी मिस्टीरियस होती ये तो आप सब को भी पता होगा और पुराने समय में ममीज की बाडी को प्रिजर्व करने के लिए क्या करते थे एक अजीब सी finding में पता चला है कि फैरो रेमेसिस 4 इनकी बाडी मिली थी Ancient Egypt में और जब इनका inspection किया गया तब पता चला कि इनकी आखों की जगा प्रिजर्व करने के लिए अनियन रखा गया था और इसलिए था क्योंकि यह माना जाता है कि जो Egyptian लोग होते वो अनियन को वर्शिप करते है क्योंकि अनियन eternal life को signify करता है तो लास्ट रेक की तब बढ़ने से पहला अगर वीडियो पसंद ना रहो तो चैनल को लाइक और सुस्क्राइब करना ना भूलें फैल नमबर वन एक पिच्चर ऐसी है जिसपे इलॉन मस्क ने भी रियक्ट किया था यह वो पिच्चर ही है और इस पिच्चर की अमेजिंग बात यह है कि एक स्पेस्शिप का पार्ट है और स्पेस जंग के बारे में तो आप जानते ही होंगे जिसमें पुराने डिस्ट्रॉइट सेटलाइट घूमते रहते हैं तो उसी मेंसे किसी एक का एक छोटा से प्लास्टिक का पीफ सिर्फ 14 ग्राम का मतब 14 ग्राम कितना ही होता है एक 10 रुपए की चौक्रेट भी 14 ग्राम से भारी होती है और आप साइड में यह जो पिच्चर देख रहे हो ना वो उसी 14 ग्राम की प्लास्टिक के पार्ट से को बाद की है जो कि 24,000 किलोमीटर प्रती घंटे की राफ्तार से टकराया था और उसके बाद इसका ये हाल हुआ